ओम नमो नारायण। दोस्तों, आप सभी का मेरे YouTube channel पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी एकादशी की तिथि और शुभ मुहूर्त के बारे में। जी हाँ दोस्तों, ज्येष्ठ मास के कृष्ण पक्ष में पड़ने वाली एकादशी, जिसे अपरा या अचला एकादशी के नाम से जाना जाता है, ये एकादशी कब है, कब से लेकर कब तक एकादशी की तिथि रहने वाली है और व्रत का पारण मुहूर्त द्वादशी तिथि के दिन कब रहेगा, आइए दोस्तों जानते हैं। अपरा का अर्थ होता है अपार, यानी कि इस एकादशी का व्रत जो भी भक्त सच्चे मन से करता है उसे भगवान श्री हरि की कृपा से अपार सुख की प्राप्ति होती है। अपरा एकादशी प्रारंभ हो रही है 5 जून को चार बजकर सात मिनट पर और यह तिथि समाप्त हो रही है 6 जून की सुबह छह बजकर उन्नीस मिनट पर। दोस्तों, एकादशी के पारण का मुहूर्त 7 जून को रहेगा सुबह पाँच बजकर बारह मिनट से सुबह सात बजकर उनसठ मिनट तक। दोस्तों, जब भी एकादशी तिथि 2 दिन तक पड़ती है तो ऐसे में लोगों के मन में प्रश्न होते हैं कि हमें किस दिन यह व्रत करना चाहिए। दोस्तों, अगर उदया तिथि की बात करें तो उदया तिथि के हिसाब से 6 जून को एकादशी का व्रत करना चाहिए, लेकिन जो लोग जिस दिन तिथि प्रारंभ होती है उस दिन से भी बहुत सारे लोग व्रत करते हैं, इसलिए आप जिस भी नियम को मानते हैं उस नियम के अनुसार अपना एकादशी का व्रत कर सकते हैं। दोस्तों, एकादशी के पारण के बारे में एक नियम यह भी है कि पारण हमेशा द्वादशी तिथि के दिन ही किया जाना चाहिए और सूर्योदय के बाद ही किया जाना चाहिए। अगर सूर्योदय से पहले ही द्वादशी तिथि प्रारंभ हो चुकी है तब भी आपको सूर्योदय के बाद ही अपने व्रत का पारण करना चाहिए। पारण हमेशा किसी ब्राह्मण को भोजन कराकर दक्षिणा देने के बाद करना चाहिए या फिर किसी निर्धन को, किसी भूखे व्यक्ति को भोजन कराने के बाद करना चाहिए। अब दोस्तों, ऐसे में सवाल उठता है कि जो लोग 5 जून को अपरा एकादशी का व्रत करना चाहते हैं उन्हें पारण किस समय और किस दिन करना चाहिए। दोस्तों, जो लोग 5 जून के दिन व्रत करना चाहते हैं ऐसे लोगों को 6 जून की शाम 4 बजे से लेकर 6 बजे के बीच में अपने व्रत का पारण करना चाहिए। लेकिन कभी भी द्वादशी तिथि के दिन, जैसा मैं आपको बता चुकी हूँ कि हरिवासर के समय अपने व्रत का पारण नहीं करना चाहिए और इसके साथ ही सूर्योदय से पहले व्रत का पारण नहीं करना चाहिए। 11 बजे से लेकर 1 बजे के बीच में कभी भी एकादशी के व्रत का पारण नहीं किया जाता है। एकादशी के व्रत में चावल का प्रयोग निषेध माना जाता है। एकादशी से एक दिन पहले दशमी तिथि को आपको बहुत सारे ऐसे नियम होते हैं एकादशी के जिनका पालन करना चाहिए, जैसे कि आपको सूर्यास्त से पहले ही दशमी तिथि के दिन भोजन करना चाहिए। तामसिक भोजन का प्रयोग आपको दशमी तिथि के दिन भी नहीं करना चाहिए। चावल का प्रयोग आपको दशमी तिथि के दिन नहीं करना चाहिए। कुछ दालें हैं जैसे कि मसूर की दाल, चने की दाल, उड़द, ये आपको दशमी तिथि के दिन नहीं खानी है। इसके साथ ही आपको द्वादशी तिथि तक इन नियमों का पालन करना होता है।
दोस्तों, अपरा एकादशी के दिन कौन सी व्रत कथा सुनी जाती है, पूजा किस तरह करनी चाहिए, कौन से मंत्रों का जाप करना चाहिए, इसके साथ ही किन चीजों को खाकर आप अपने व्रत का पारण द्वादशी तिथि के दिन कर सकते हैं, इसके बारे में एक वीडियो मेरे चैनल पर अपलोडेड है। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो आपसे अनुरोध है कि एक बार उस वीडियो को आप जरूर देखिएगा। दोस्तों, आने वाले 10 जून को साल का पहला सूर्य ग्रहण भी लग रहा है। अगर आप जानना चाहते हैं सूर्य ग्रहण के समय किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, कौन-कौन से काम हैं जो कि गर्भवती महिलाओं को खासकर नहीं करने चाहिए, तो आप मेरी इस वीडियो को जरूर देखिएगा जो मैंने अपने चैनल पर अपलोड कर दी है। और उम्मीद करती हूँ आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करने के साथ ही कमेंट बॉक्स में विष्णु भगवान की जय लिखिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और दोस्तों, अगर आप ऑल बटन पर क्लिक नहीं करेंगे तो आपको मेरे चैनल पर हर दिन अपलोड होने वाली वीडियोस की जानकारी नहीं मिल पाएगी, इसलिए आपसे अनुरोध है कि ऑल बटन को भी जरूर क्लिक कर लीजिएगा।